How to enable or disable dark mode on Roblox. Guys Roblox की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप अपने roblox एप्लीकेशन के अंदर dark mode कैसे Enable या डिसेबल कर सकते हैं। So without wasting any time let's jump into it. So guys सबसे पहले आपने roblox एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है थ्री डॉट्स का। As you can see guys, आपने सिंपली थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करना है। टैप कर लेने के बाद गाइस आपने यहाँ पर इस पेज को आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स का। As you can see guys, आपने सिंपली सेटिंग्स के ऊपर टैप करना है। टैप कर लेने के बाद गाइस सेटिंग्स पेज के अंदर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है अकाउंट इन्फो का। As you can see guys, तो आपने सिंपली अकाउंट इन्फो के ऊपर टैप करना है। अकाउंट इन्फो के ऊपर टैप कर लेने के बाद गाइस आपने थोड़ा सा इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है थीम का। As you can see guys, so आपने यहाँ पर ये अभी लाइट के ऊपर सेलेक्ट है तो आपने इसके ऊपर टैप करना है। एंड टैप कर लेने के बाद guys as you can see कि यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आ चुका है dark mode. सो अगर आप dark mode Enable करना चाहते हैं तो आप यहाँ से dark mode Enable कर सकते हैं। As you can see guys के dark mode Enable हो चुका है। और दोबारा अगर आप लाइट मोड Enable करना चाहते हैं तो आपने दोबारा यहाँ पर थीम के ऊपर टैप करना है और फिर आपने यहाँ से लाइट मोड को सेलेक्ट कर लेना है। And that's it. So guys, this is how you can enable or disable dark mode on Roblox. आप इसी तरह roblox एप्लीकेशन के ऊपर dark mode Enable या डिसेबल कर सकते हैं। गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.
Which?